अगला क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में, किसी परीक्षा में दो विद्यार्थी थे, अधिक अंक प्राप्त करने वाला विद्यार्थी दोनों के प्राप्तांकों का छप्पन प्रतिशत लेकर दूसरे विद्यार्थी से नौ अंक अधिक प्राप्त करता है। प्रत्येक विद्यार्थी के अंक कितने होंगे? अब इस क्वेश्चन को पुराने क्वेश्चन से हम कैसे रिलेट करें? देखिए, वहाँ दो उम्मीदवार थे या दो विद्यार्थी हैं। अब ये कह रहा है कि जो जैसे वहाँ जीतने वाला था या अधिक अंक प्राप्त करने वाला विद्यार्थी है, तो वो कम वाले से मतलब क्या करता है, नौ अंक अधिक प्राप्त करता है। अच्छा, दोनों के प्राप्तांकों का जो टोटल है, उस टोटल को मतलब कुल प्राप्तांक में क्या मान लूँ, सौ मान लेता हूँ कि दोनों को कुल मिलाकर सौ अंक मिले हैं। अब जीतने वाला प्राप्तांकों का, जैसा आपको सभी क्वेश्चन में मैंने बताया था कि हमेशा प्रतिशत से पहले जो का है, देखिए उससे पहले क्या दे रखा है, दोनों के प्राप्तांकों का। तो दोनों के प्राप्तांक हमने कितने मान लिए, सौ। इसका छप्पन परसेंट कौन ले गया, पहला विद्यार्थी। जो पहला स्टूडेंट है वो इसका छप्पन परसेंट ले गया, यानी छप्पन जो यहाँ पर अंक हैं सौ में से वो तो मिले पहले विद्यार्थी को। तो अब दूसरे विद्यार्थी को क्या मिलेगा, इसी का चौवालीस परसेंट, इसी का चौवालीस परसेंट ले जाएगा कौन, दूसरा वाला। अब इन दोनों के प्राप्तांकों का अगर मैं अंतर चेक करूँ तो इनका अंतर कितना आएगा, देखिए इनका अंतर हो जाएगा बारह। तो हम कह रहे हैं कि पहले विद्यार्थी को दूसरे विद्यार्थी से बारह अंक अधिक मिले, और क्वेश्चन क्या कह रहा है, कितने अंक अधिक मिले, क्वेश्चन कह रहा है कि नौ अंक अधिक मिले। तो जिसे हम बारह कह रहे थे वो नौ अंक के बराबर है, तो जिसे हम एक कहेंगे वो नौ बटा बारह हो जाएगा, यानी तीन बटा चार। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, यहाँ दोनों के प्राप्तांक पूछे हैं। देखिए पिछले क्वेश्चन में वो टोटल पूछ रहा था, तो मैंने इस एक परसेंट को इस सौ से गुणा कर दिया था। इस बार वो दोनों के अलग-अलग अंक पूछ रहा है, तो मैं कहूँगा कि पहले विद्यार्थी को क्या मिला है, जब एक बराबर तीन बटा चार, तो इसे छप्पन परसेंट मिले, तो छप्पन बराबर कितना हो जाएगा, छप्पन को तीन बटा चार से गुणा कर देते हैं, तो यहाँ से संख्या मिलेगी कितना, बयालीस। तो पहले विद्यार्थी को बयालीस अंक मिले। अच्छा, दूसरे विद्यार्थी को क्या मिलेगा, दूसरे विद्यार्थी को चौवालीस प्रतिशत मिले, तो जब एक बराबर तीन बटा चार है तो चौवालीस बराबर कितना हो जाएगा, ये तैतीस के बराबर हो जाएगा। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि पहले विद्यार्थी को बयालीस अंक मिले और दूसरे विद्यार्थी को कितना मिला, तैतीस अंक मिले। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी, स्टार्ट करना।
अगला क्वेश्चन है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। विजेता उम्मीदवार मतदान का 55 प्रतिशत लेकर 720 मतों से जीत गया। कुल मतदाता कितने थे? अच्छा, ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखना, जैसा मैंने आपको का इसका प्रयोग बताया था कि जहाँ भी प्रतिशत राशि दे रखी हो, उस प्रतिशत राशि के जस्ट पहले जो का होगा और उस का से जस्ट पहले जो शब्द होगा, वो शब्द हमारे लिए हमेशा आधार मान होगा। बस इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके हम यहाँ पे क्वेश्चन हल करेंगे। जैसा इसने कहा कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, तो हम ऐसा कह दें कि कुल मतदाता सौ थे। कुल मतदाता हमने कितने मान लिए? सौ मान लिए। अब दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया, इसका मतलब मतदान कितना हुआ? अगर 10 परसेंट वोट नहीं डालेंगे तो मतदान कितना होगा? 100 में से 10 परसेंट इसको हमने कैलकुलेट किया और इसमें से माइनस कर दिया, तो मतदान कितना होगा? 90 प्रतिशत। अच्छा, अब इसके बाद ये कह रहा है कि विजेता उम्मीदवार मतदान का 55 प्रतिशत। बस क्वेश्चन में इसका ध्यान रखना कि प्रतिशत, इससे पहले क्या आया? का आया, और का से जस्ट पहले क्या है? मतदान। तो इसका मतलब देखो, इसके पास दो चॉइस हैं, मतदाताओं का भी प्रतिशत दे सकता था और मतदान का भी दे सकता है। तो बस आपको ऐसा ध्यान रखना है कि जहाँ भी प्रतिशतता दे रखा हो उससे पहले कोई ना कोई का होगा, और इस का से जस्ट पहले जो शब्द है हमारे लिए तो वो आधार मान है। तो हमारे लिए आधार मान अब क्या हो जाएगा इस अगले स्टेटमेंट के लिए? नब्बे। तो नब्बे का पचपन परसेंट कौन ले गया? जीतने वाला। जीतने वाला इस नब्बे का पचपन परसेंट ले गया। अब हम इस नब्बे का पचपन परसेंट निकाल लेते हैं, अलग से निकाल लें। देखिए, जैसे हमने शुरुआत में एक टेबल पढ़ा था, एक परसेंट टेबल, जिसमें पचास परसेंट को हम एक बटा दो कहते थे, ठीक है। तो यहाँ मैं कहूँगा कि नब्बे का पचास परसेंट निकालना है, तो इसका मतलब आप क्या कर दो, नब्बे का आधा कर दो, यानी पैंतालीस हो गया। जैसे सौ परसेंट पर एक अंक के बाद पॉइंट लगाकर दस परसेंट बनाते थे, तो वैसे ही क्यों ना पचास परसेंट पर एक अंक के बाद पॉइंट लगाकर हम क्या बना दें, पांच परसेंट बना दें। तो मैं ऐसे कह रहा हूँ कि यहाँ नब्बे का आधा यानी नब्बे का पचास परसेंट तो हो गया पैंतालीस, और जब पचास परसेंट पैंतालीस है तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा, उसी पचास परसेंट पर एक अंक के बाद मैंने पॉइंट लगा दिया, तो ये संख्या कितनी हो जाएगी, पैंतालीस और चार पॉइंट पांच, उनचास पॉइंट पांच। ये वो जुगाड़ है जिसमें आप कॉपी पेन की आपको कभी जरूरत नहीं पड़ेगी कि 50 परसेंट के लिए आधा कर लिया और जैसे 100 पे एक अंक के बाद पॉइंट लगाकर हम 10 बनाते थे तो वैसे ही 50 पर भी एक अंक के बाद पॉइंट लगाकर हम 5 बना सकते हैं। तो 50 परसेंट पैंतालीस और 5 परसेंट कितना हो जाएगा, 4.5 हो जाएगा। तो जीतने वाले को क्या मिला, उनचास पॉइंट पांच परसेंट मिला। अच्छा, अब बात करते हैं हारने वाले का। यहां से एक शब्द, एक मतलब यहां पर कॉन्सेप्ट आप याद रखेंगे कि कोई भी संख्या अपने आप में 100 परसेंट होती है। जैसे ये कुल मतदाता जो आपको दिख रहे हैं ये भी अपने आप में 100 परसेंट है, और कुल मतदान जो नजर आ रहा है ये भी अपने आप में 100 परसेंट है। हाँ, जब आप मतदान का मतदाताओं से तुलना करोगे तो उसके कंपैरिजन में ये कितना रह जाएगा, 90 रह जाएगा। लेकिन अपने आप में कितना होता है, हमेशा कोई भी संख्या 100 प्रतिशत होती है। तो अगर 55 परसेंट जीतने वाला ले गया तो 100 में से 55 माइनस कर दें तो 45 परसेंट कौन ले गया, हारने वाला। भाई अब 90 में से ये माइनस करें तो भी आ जाएगी संख्या, या मैं ऐसे कह दूं कि 90 का 45 परसेंट निकालें तो भी हमें क्या मिलेगा, हारने वाले के वोट मिल जाएंगे। तो अब इसमें मैं ऐसा कह सकता हूं कि 50 परसेंट अभी आपने बताया था 45, और माइनस पांच कर दूं तो पचास माइनस पांच कितना हो जाएगा, 45 हो जाएगा। तो ये 50 परसेंट था, ये 5 परसेंट है, घटाओगे तो हमारे पास क्या बचेगा, 40.5। ये हारने वाले के वोट आ गए। नहीं तो आप इसको ऐसे देख लेना कि 45 बटा सौ और गुणा कितने पर कर रहे हैं, 90 पर इसको हल कर रहे हैं, तो भी आपको यही उत्तर मिलेगा। लेकिन चीजों को आसान बनाए। देखो, जोड़ने घटाने से क्या होता है कि हमें कॉपी पेन की कम से कम जरूरत पड़ती है, और जितना कम कॉपी पेन की आप, जैसे यहाँ जितना कम आप कॉपी पेन यूज करोगे उतना ही आसान होगा किसी क्वेश्चन को हल करना। अच्छा, अब जीतने वाले और हारने वाले का अंतर कितना है, इन दोनों का अंतर हो जाएगा कितना, 9 वोट का अंतर है। और क्वेश्चन इसी 9 वोट के अंतर को क्या बता रहा है, 720 का अंतर है। तो अगर 9 720 के बराबर है तो एक बराबर कितना हो जाएगा, 80। अब आपसे चाहे जीतने वाले के वोट पूछे, आपसे चाहे हारने वाले के वोट पूछे, या आपसे कुल मतदाता या कुल मतदान पूछे, आप सभी क्वेश्चन का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। फिलहाल क्या पूछा है, कुल मतदाता कितने थे, यानी एक बराबर 80 है तो 100 बराबर कितना हो जाएगा, इस 80 को 100 से गुणा करें, संख्या बनेगी कितना, 8000। तो कुल मतदाता 8000 थे। मान लीजिए आपसे पूछ लेता मतदान कितना हुआ, तो इसी 80 को हम 90 से गुणा कर देते, तब मतदान हो जाता कितना, बहत्तर सौ। या इसी को आप कह सकते हैं कि 8000 का 10 परसेंट आठ सौ होता है, इसको हटाएंगे तो अपने पास क्या बचेगा, बहत्तर सौ बचेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या अगला क्वेश्चन है, एक चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया, मतदान का दस प्रतिशत अवैध घोषित कर दिया, जीतने वाला उम्मीदवार वैध मतों का इक्यावन प्रतिशत लेकर बत्तीस सौ चालीस मतों से जीत गया। आप सिर्फ दो बातों का ध्यान रखेंगे कि सबसे पहले प्रतिशतता कहां पे है, उससे पहले अगर कोई का है तो उस का से जस्ट पहले क्या शब्द आया है। जैसे क्वेश्चन में दो उम्मीदवार हैं, दस परसेंट ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया। मैं शुरुआत में मान लेता हूं कि कुल मतदाता ये कितने हैं, सौ है। अच्छा, दस परसेंट ने, अब इसमें कह रहा है दस प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग नहीं किया, तो मतदाता सौ हैं, दस परसेंट ने मत का प्रयोग नहीं किया यानी दस मतदाताओं ने वोट नहीं डाला, तो मतदान कितना हुआ? इसमें मतदान होगा नब्बे परसेंट। अच्छा, अब इसने कहा है, अब इसमें आगे आप ध्यान रखना, मतदान का दस प्रतिशत अवैध घोषित कर दिया, ये रहा दस परसेंट किसका, मतदान का। बस इसका का और ये, ये तीन शब्द, ये तीनों एक साथ आएंगे और ये हर जगह आएंगे। कोई भी क्वेश्चन आप उठा के देख लेना प्रतिशतता का, जहां भी का आएगा तो उसके जस्ट बाद एक परसेंट में वैल्यू होगी और इसके जस्ट पहले एक शब्द होगा। तो यहां हम ऐसा कहेंगे कि मतदान नब्बे है और नब्बे का दस परसेंट चेक करें तो कितना होता है, नब्बे का दस परसेंट नौ होता है। तो नौ लोगों ने अपना, इनका जो मत है वो अवैध घोषित कर दिया, तो इसका मतलब वैध मतदान कितना होगा, वैध मतदान होगा इक्यासी परसेंट। अब आगे क्या कह रहा है, अगला स्टेटमेंट फिर पढ़ते हैं, जीतने वाला उम्मीदवार वैध मतों का इक्यावन प्रतिशत, इक्यावन प्रतिशत से पहले का है और का से पहले क्या है, वैध मत हैं, और वैध मत अपने पास कितने हैं, इक्यासी हैं। तो इस इक्यासी का इक्यावन परसेंट कौन ले गया, जीतने वाला। अब यहां जो एक समस्या हमें आती है वो आती है कैलकुलेशन की, कि इस कैलकुलेशन को हम जल्द से जल्द कैसे करें। देखिए, अगर किसी क्वेश्चन में उसने पूछा है कुल मतदाता कितने, कुल मतदान कितने, तो वहां पर आप बहुत ज्यादा परेशान नहीं होंगे कैलकुलेशन को लेके। आप तो बस एक बात ध्यान रखना कि मैंने आपको अभी कहा था कि कोई भी संख्या अपने आप में कितनी होती है, सौ परसेंट। हाँ, किसी दूसरी संख्या से तुलना करें तो उसके मुकाबले वो नब्बे रह सकती है या उसके मुकाबले वो कितनी रह जाएगी, इक्यासी रह जाएगी, लेकिन हर एक संख्या अपने आप में कितना है, सौ परसेंट। तो अगर ये अपने आप में सौ परसेंट है तो इसका इक्यावन परसेंट कौन ले गया, जीतने वाला। तो अब इसका कितना परसेंट बचा, उनचास परसेंट। तो ये उनचास परसेंट किसे मिले, हारने वाले को मिले।
अगर जीतने वाले को वैध मतदान का इक्यावन परसेंट मिला तो हारने वाले को वैध मतदान का कितना मिलेगा? उनचास परसेंट मिलेगा। दोनों में कितने परसेंट का अंतर है? इक्यावन और उनचास का देखें तो दो परसेंट का अंतर है। लेकिन एक बात और, इक्यासी का इक्यावन परसेंट था जीतने वाला, इक्यासी का उनचास परसेंट था हारने वाला, तो ये दो परसेंट भी कितने का होगा? इक्यासी का होगा। इक्यासी का दो परसेंट ये क्या हुए? ये जीतने वाले और हारने वाले का अंतर है। भाई या तो आप क्या करेंगे, इक्यासी का इक्यावन परसेंट निकालेंगे, इक्यासी का उनचास परसेंट निकालेंगे, फिर उनको घटाकर देखेंगे कि क्या आया। या इससे बेटर है कि अगर इक्यावन परसेंट जीतने वाला ले गया तो उनचास परसेंट कौन ले गया? हारने वाला ले गया। दोनों के बीच में कितना अंतर है? दोनों के बीच में दो परसेंट का अंतर है। तो हम कहेंगे कि इस बार जो अंतर है वो इक्यासी का दो परसेंट है। ये निकाल लो बस आप। किसी भी संख्या का एक परसेंट निकालना मैंने आपको बताया था कि दो अंक के बाद पॉइंट लगा दो तो इक्यासी का एक परसेंट पॉइंट आठ एक हो जाएगा। डबल कर दो भाई, इक्यासी का डबल एक सौ बासठ होता है, दो अंक के बाद पॉइंट लगाना है तो वास्तव में ये संख्या है एक पॉइंट छह दो। अब देखिए हम कह रहे हैं कि दोनों में अंतर है एक पॉइंट छह दो का, और क्वेश्चन कह रहा है कि दोनों में अंतर है बत्तीस सौ चालीस का। चलिए तुलना करते हैं। मैंने पॉइंट हटाया तो यहाँ दो जीरो बढ़ जाएँगे। अब इसके बाद देखो ये 16 है, ये 32 है, मुझे तो दो गुना नजर आ रहा है। अब पूरी संख्या का दो गुना करके देख लेते हैं। 160 का डबल कितना होता है? 320, और दो का डबल कितना होता है? चार। तो इससे ये संख्या दो बार विभाजित होती है और इसके पीछे तीन जीरो दे दो हमने भी लगा दिए, यानी एक बराबर कितना हो जाएगा? 2000। अब वो आपसे चाहे वैध मतदान पूछे, चाहे मतदान पूछे, चाहे आपसे कुल मतदाता पूछे, आप तीनों का उत्तर बता सकते हैं। उसने पूछा है कुल मतदाता कितने हैं, तो 100 बराबर कितना हो जाएगा? 2000 को 100 से गुणा कर दो तो तीन जीरो तो पहले से थे, दो जीरो और लग जाएँगे, जीरो हो गए पांच, अंक हो गए छह, उत्तर हो जाएगा अपना कितना? दो लाख। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन है, रमेश अपने वेतन का 20 प्रतिशत खाने पर, शेष का 25 प्रतिशत किराए पर, शेष का 30 प्रतिशत कपड़ों पर तथा शेष का 25 प्रतिशत अन्य खर्चे करता है। इसके बाद वह नौ सौ चौरानवे सौ पचास रुपए बचा लेता है। रमेश का वेतन कितना है? देखिए इस क्वेश्चन को पुराने क्वेश्चन से हम कैसे जोड़ेंगे। लास्ट क्वेश्चन में हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था और कॉन्सेप्ट ये था कि यहाँ जो भी प्रतिशत में हमें संख्याएँ दे रखी हैं उनके जस्ट पहले का आएगा और उस का से जस्ट पहले जो शब्द होगा वो हमारे लिए हमेशा आधार मान और उस आधार मान पर हमें संख्या मतलब यहाँ प्रतिशतता निकालना है। तो अब इस क्वेश्चन में अपन बात करें तो देखो पहला जो हमें PERCENTAGE दे रखा है बीस परसेंट, इससे जस्ट पहले का आया और का से जस्ट पहले क्या है? वेतन है। तो इसका मतलब शुरुआत में जो वेतन है वो हमारे लिए आधार मान है। और इस वेतन को मैं कितना मान लूं? सौ मान लूं। अच्छा, इसके बाद यहाँ पर 20 परसेंट वेतन का इसने खाने पर खर्चा किया, तो 100 का 20 परसेंट बीस होता है। आप ये घटाएँगे तो बचा कितना? 80 बचा। घटाया क्यों? क्योंकि अगला स्टेटमेंट कह रहा है कि शेष का 25 प्रतिशत, देखो परसेंट इससे पहले का और इससे पहले क्या आ गया? शेष आ गया। तो शेष मेरे पास 80 है और 80 का 25 परसेंट कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा। और 80 में से 20 घटा दे तो क्या बचेगा? 60 बचेगा। हाँ, ये हमने घटाया क्यों? क्योंकि अगला स्टेटमेंट है कि शेष का 30 प्रतिशत, तीस परसेंट, तीस परसेंट से पहले जो का है और उससे पहले क्या आ गया? शेष आ गया। तो हम कहेंगे 60 का 30 परसेंट ये कितना हो जाएगा? 18 हो जाएगा। और 60 में से 18 घटा दें तो संख्या बचेगी कितना? 42। आगे ये क्यों घटाया? क्योंकि आगे कह रहा है शेष का 25 प्रतिशत, तो 42 का 25 परसेंट निकालना है। आपको पहले बताया था, हमने शुरुआत में एक टेबल पढ़ा था, उस टेबल के हिसाब से हम क्या कहते हैं कि 25 परसेंट का मतलब हो जाएगा एक बटा चार। तो मतलब मुझे 42 का चौथाई करना है, इसमें बहुत ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी। आप तो 40 का चौथाई कर दो 10 आ जाएगा, और 2 का चौथाई कर दो पॉइंट पांच हो जाएगा, तो ये कुल मिला के बनेगा 10.5। अब घटा दें तो 10 घटाया तो 32 और पॉइंट पांच घटाया तो इकतीस पॉइंट पांच। अपने पास लास्ट में जो संख्या आएगी वो कितनी हो जाएगी? इकतीस पॉइंट पांच। अब ये संख्या में कैसे मिली कि ये खाने पर खर्चा था, ये दूसरा खर्चा था इसका किस पे? यहां पर किराए पर, फिर तीसरा खर्चा इसने कपड़ों पर किया, और ये क्या है इसका? अन्य खर्चे हैं। इनके बाद हमें लास्ट में क्या मिला? 31.5। अगर वेतन 100 रुपए था तो 31.5 रुपए ये बचाता है। अब इस क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं कि 31.5 कितने के बराबर है? ये बराबर है चौरानवे सौ पचास। भाई हम तो कह रहे हैं इकतीस पॉइंट पांच बचाता है, क्वेश्चन कह रहा है कि नहीं चौरानवे सौ पचास रुपए बचाता है। चलिए तुलना करते हैं। सबसे पहले तो परसेंट हटा के या जीरो बढ़ा दें। देखिए बहुत आसान है, अपने पास ऑप्शन होते हैं, उनकी भी हमें मदद लेनी है और एक तुलना से ही काम चल जाता है कि जैसे ये तीन है, ये नौ है, आप कितना कहेंगे? नौ तीन के कंपैरिजन में कितने गुना हो जाएगा? तीन गुना हो जाएगा। तो मैं भी इस संख्या का क्या कर दूं? तीन गुना कर दूं।
तो इसे हम कहेंगे इसका तीन गुना 300 का 900 और 15 का तीन गुना कितना हो जाएगा 45। तो अगर आप इसका तीन गुना करते हैं तो 945 बनेगा जो इधर है, और बचेंगे क्या दो जीरो। अब 100 बराबर आप क्या कहोगे, 100 बराबर हो जाएगा इसी 300 पर दो जीरो और, यानी तीस हजार। इसका मतलब रमेश का जो वेतन था वो कितना होगा, तीस हजार। अच्छा, अब ऐसा लिखने से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनका आप आंसर और दे सकते हो। ऐसा कोई जरूरी नहीं कि हर बार वो आपसे ये पूछे कि रमेश का वेतन क्या है। वो मान लो आपसे ये पूछ ले कि रमेश ने कपड़ों पर कितना खर्चा किया। अगर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता तो इस तरीके से क्वेश्चन हल करने का एक यहां पर आपको फायदा ये मिलता है कि यहां पर आपको पता है कि इधर जो संख्याएं हैं वो तो हैं करंट बेस के हिसाब से, कि जैसे कहीं बेस 80 था, कहीं 60 था, कहीं 42 था। इधर जितने भी आपको पर्सन ये जो वैल्यू मिल रहे हैं वो वैल्यू क्या है, वो है 100 के हिसाब से, कि करंट बेस का यानी 80 का 25 परसेंट होगा लेकिन 100 का कितना है 20 परसेंट, साठ का 30 परसेंट होगा लेकिन 100 का कितना है 18 परसेंट है सिर्फ, बयालीस का 25 परसेंट होगा लेकिन 100 का कितना है 10.5 परसेंट। और इसका फायदा ये होता है कि अब क्वेश्चन में आपसे कुछ भी पूछ ले, मान लीजिए वो इस क्वेश्चन में आपसे पूछता कि रमेश ने कपड़ों पर कितना खर्चा किया, तो आपने ये जो एक बराबर निकाला था 300, एक बराबर 300 आ गया। कपड़ों पर खर्चा कितना है टोटल का 18 परसेंट है। आपको इस 300 को इस 18 से गुणा करना पड़ता मात्र, तो संख्या अपने पास क्या बनती चौवन सौ। मान लीजिए ये पूछ लेता कि रमेश के अन्य खर्चे क्या हैं, तो एक बराबर 300 है, 300 को इस 10.5 से आप गुणा कर दो, अपने पास यहां से संख्या आ जाती है। मान लीजिए पूछ लेता है किराए पर कितना खर्चा किया, तो एक बराबर 300 है, 300 को 20 से गुणा कर देंगे तो हमें यहां से मिल जाएगा कि रमेश ने किराए पर कितना खर्चा किया। तो इस तरह से आप सभी क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सुनीता अपने वेतन का 20 प्रतिशत खाने पर, 10 परसेंट किराए पर तथा 10 परसेंट कपड़ों पर खर्च करती है। अब एक बार इस स्टेटमेंट को ढंग से देखना कि इस स्टेटमेंट के हिसाब से क्या है कि कहीं भी शेष शब्द उसने यूज नहीं किया। उसने बोला है वेतन का 20 परसेंट खाने पर, तो अगला जो हमें 10 परसेंट किराए पर दे रखा है वो भी किसका होगा, वेतन का होगा। जो अगला हमें 10 परसेंट कपड़ों पर खर्च दे रखा है वो भी किसका होगा, वेतन पर होगा। तो मतलब अगर मैं वेतन सौ रुपए मान लूं तो इसका 20 परसेंट, इसका 10 परसेंट और फिर से 10 परसेंट, तो ऐसे करके टोटल कितना हो जाएगा? 40 परसेंट हो जाएगा। और 100 का 40 परसेंट यानी 40। इसमें खाना, कपड़े और तीसरा क्या है? किराया। ये तीनों इसके अंदर आएँगे क्योंकि यहाँ कहीं भी उसने शेष शब्द का यूज़ नहीं किया है। तो अब हम कहेंगे कि 40 रुपए तो इसने खर्चा कर दिया किस पर? खाना, कपड़ा और किराए पर। अब अगला स्टेटमेंट है कि 50 प्रतिशत इससे जस्ट पहले क्या आया? का, और इससे जस्ट पहले क्या आया? बची हुई राशि। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि राशि कितनी बचेगी? 60 रुपए बचेंगे, और इसका 50 प्रतिशत यानी 60 का आधा हो जाएगा, जो कितना बनेगा? 30। ये इसने खर्च किया किस पर? यात्रा पर। तो अब इसके बाद कितना बचा इसके पास? 30 रुपए बचे। क्या अब कोई और प्रतिशतता दिया हुआ है? बिल्कुल नहीं। तो यहाँ हम कहेंगे कि सुनीता ने टोटल 30 रुपए बचा लिए। क्वेश्चन कह रहा है कि नहीं, दस हजार नौ सौ बीस रुपए ये बचाती है। तो जिसे हम 30 रुपए कह रहे हैं उसे क्वेश्चन दस हजार नौ सौ बीस रुपए कह रहा है। चलिए जीरो से जीरो गया। अच्छा, अब तुलना करते हैं, यहाँ तीन है या दस है, कितनी बार भाग जा सकता है? तीन बार। चलिए तीन बार भाग देते हैं। तो जब आप तीन बार भाग देंगे तो नौ, छह अठारह और चार बारह, एक बराबर कितना आ गया? तीन सौ चौसठ। अगर वो आपसे पूछे खाने पर कितना खर्चा किया, तो जैसा हमें पता है सौ का बीस परसेंट यानी इस संख्या को मैं बीस से गुणा कर दूँगा। अगर पूछता है कपड़ों पर कितना खर्चा किया, तो दस परसेंट मैं इस संख्या को दस से गुणा कर दूँगा। किराए पर पूछता है तो फिर दस से गुणा कर दूँगा। अगर वो आपसे पूछता कि यात्रा पर कितना खर्च किया, तो बची हुई राशि का पचास था, टोटल का कितना था? तीस परसेंट हुआ टोटल का, तो मैं इसी संख्या को तीस से गुणा कर दूँगा। लेकिन उसने पूछा है यहाँ पर सुनीता का वेतन कितना है, और वेतन है सौ रुपए, तो सौ बराबर हो जाएगा इस संख्या पे मैं दो जीरो और लगा दूँ, यानी छत्तीस हजार चार सौ। तो इस एक परसेंट को निकालने का यह फायदा है कि यहाँ से आप कोई भी संख्या पूछी जाए आप सारे क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट को एज इट इज हम काम में लेंगे, एक तो लाभ हानि में, और इसके अलावा डिस्काउंट जब बट्टा की अपन बात करेंगे तो वहाँ तो ये कॉन्सेप्ट बार-बार आपके काम आएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में 60 प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में तथा छप्पन प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए। यदि दोनों विषय में 4000 विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए तब कुल विद्यार्थी कितने थे? अब हम वेन आरेख की बात करेंगे कि वेन आरेख पर आधारित अगर आपसे क्वेश्चन पूछे जाएँ तो उनका आंसर हम कैसे देंगे। देखिए, इस क्वेश्चन में सबसे पहले तो यहाँ जितने भी हमें प्रतिशत दे रखे हैं वो टोटल पे दे रखे हैं कि टोटल का 60 परसेंट हिंदी में और टोटल का 60 परसेंट अंग्रेजी में। तो मैं क्या मान ली मान लेता हूँ यहाँ पर कि कुल विद्यार्थी कितने थे? 100 थे। कितने थे? 100। अच्छा, अब इसके बाद ये कह रहा है कि 60 परसेंट हिंदी में पास हुए। तो जब हम हिंदी की बात करेंगे तो 100 का 60 परसेंट यानी 60 विद्यार्थी पास हुए। जब बात होगी अंग्रेजी की तो 100 का छप्पन परसेंट यानी छप्पन विद्यार्थी अंग्रेजी में पास हुए। यहाँ मैंने क्या किया कि मान लीजिए कि किसी कक्षा में 100 विद्यार्थी हैं। मैंने सबसे पहले पूछा कि वो विद्यार्थी हाथ ऊपर करें जो हिंदी में पास हैं, तो आप में से 60 विद्यार्थियों ने हाथ ऊपर किया। मैंने सबको गिना और लिख लिया। इसके बाद पूछा गया कि बताइए वो विद्यार्थी कितने हैं जो हिंदी में, जो अंग्रेजी में पास हुए, तो छप्पन विद्यार्थी ने हाथ ऊपर किया, मैंने गिना और ये भी लिख लिया। यहाँ से जब मैंने टोटल देखा तो कुल पास कितने हो रहे हैं? कुल पास हो रहे हैं कितने? छप्पन और साठ, एक सौ सोलह। एक सौ सोलह विद्यार्थी क्या हो गए पास? नहीं, सबसे पहले तो ये शब्द चेंज करना कि विद्यार्थी पास नहीं हुए 116। आप इसको ऐसे मानो कि जब मैंने ये पूछा कि हिंदी में कितने पास हैं तो 60 विद्यार्थियों ने हाथ ऊपर किया। फिर मैंने पूछा कि अंग्रेजी में कितने पास हैं तो छप्पन विद्यार्थियों ने हाथ ऊपर किया। तो ये जो 116 आए हैं वो क्या हैं? हाथ हैं। ये 116 हाथ ऊपर हुए हैं, जबकि विद्यार्थी कितने थे? 100। अब इससे कितना आगे निकल गई ये संख्या? 16 आगे निकल गई। ऐसा कब पॉसिबल है? ऐसा तभी हो सकता है जब कोई एक विद्यार्थी दो बार हाथ ऊपर कर रहा है तो उसको हमने दो जगह गिन लिया। तो यहाँ बस आपको यह ध्यान रखना है कि दोनों में, दोनों विषय में पास, दोनों विषय में जो पास या उत्तीर्ण विद्यार्थी हैं वो अगर मुझे निकालना है तो उसके लिए मैं क्या करूँगा कि ये जो कुल पास आया है इस, इसमें से 100 को घटा दें तो वास्तव में जो उत्तीर्ण विद्यार्थी हैं दोनों विषय में वो कितने हैं? 16 हैं।
अब हमारे हिसाब से अगर कुल विद्यार्थी 100 होते तो हम कहते कि 16 विद्यार्थी दोनों विषय में पास हैं, लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दोनों विषय में पास विद्यार्थी कितने हैं? 4000। मतलब जिसे हम 16 कह रहे थे वो 4000 के बराबर है। फिर से इस इकाई नियम को लगा दें। अच्छा, 16 से भाग देते हैं, 16 से दो बार भाग जाएगा 32, 8 बचेगा, पांच बार भाग जाएगा 80 और लास्ट में बच गया क्या? जीरो। यानी एक परसेंट दो सौ पचास के बराबर है। अब अगर आपसे पूछता कि हिंदी में कितने पास हैं तो इस 250 को मैं 60 से गुणा कर सकता हूं, अंग्रेजी में पास इस 250 को मैं छप्पन से गुणा कर सकता हूं। लेकिन उसने पूछा है कि कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो यहां से हम 100 बराबर कितना कहेंगे, 250 पर दो जीरो और लगा दें, संख्या होगी 25,000। अभी यहां से हमें कुछ कॉन्सेप्ट और सीखने हैं। देखिए, ये आपसे और क्या-क्या क्वेश्चन पूछ सकता है। आपसे पूछ सकता है कि केवल अंग्रेजी में कितने पास हैं। आपसे एक ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि केवल अंग्रेजी में कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं। तो यहां हम बात करेंगे वेन आरेख की। अब वेन आरेख के हिसाब से इस क्वेश्चन को अगर मैं हल करूं, देखिए मैंने मान लिया कि ये जो वृत्त है ये किसे बता रहा है, ये वो विद्यार्थी हैं जो हिंदी में पास हुए, और ये जो दूसरा वृत्त है ये किसे बता रहा है, ये वो विद्यार्थी हैं जो अंग्रेजी में पास हुए। ठीक है, दोनों के लिए मैंने अलग-अलग वृत्त बना दिए। अब इन दोनों को मैंने आपस में एक दूसरे को, अ, यहां पर प्रतिच्छेद करते हुए क्यों बनाया, क्योंकि कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में पास हैं, तो उनको हम यहां पे रख देंगे। अच्छा, ये हिंदी वाला वृत्त, इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू है 60, और अंग्रेजी वाले वृत्त की वैल्यू क्या है, छप्पन है। तो मतलब ये पूरा वृत्त कितने का है, 60 का, और ये पूरा वृत्त कितने का है, छप्पन का। ऐसा ये क्वेश्चन कह रहा है, ऐसा इस क्वेश्चन ने बोला। अब हमारे पास 16 विद्यार्थी ऐसे हैं जो दोनों में उत्तीर्ण हैं, मतलब ये वाली जगह, ये जो पूरी जगह है, ये इसमें इसका मान हो जाएगा कितना, 16 हो जाएगा। ये 16 है अपने पास। तो अब हम क्या कहेंगे कि अगर ये पूरा वृत्त 60 का है तो 16 तो ये हिस्सा हो गया, तो बचा कितना, 60 में से 16 घटा दें तो ये जगह 44 इसका मान हो गया। अच्छा, इसके बाद अंग्रेजी की बात करें तो कुल मिला के छप्पन है, यहां 16 हो गया तो बचा कितना, 40 बचा। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है कि ये जो 44 है ये तो क्या बता रहा है, केवल हिंदी में पास। ये जो 40 है ये क्या बता रहा है? केवल अंग्रेजी में पास। और ये जो 16 है ये क्या बता रहा है? दोनों में पास। ये इस तरह से संख्याएँ आपके सामने हैं। तो अगर मैं इस पूरे हिंदी वाले वृत्त की बात करूँ तो 44 प्लस सोलह साठ हो जाएगा, और अंग्रेजी की बात करूँ तो 40 प्लस सोलह कितना हो जाएगा? छप्पन। तो हमारे पास सारी वैल्यू होंगी। और एक बात और कि अगर आप इन तीनों को जोड़ते हैं, चवालीस और साठ सौ, चवालीस और साठ, सोलह साठ, साठ और चालीस कितने हो जाएँगे? सौ हो जाएँगे। इस पूरे की जो वैल्यू रहेगी वो कितनी है? सौ है। यहाँ हम ये मानकर चल रहे हैं, जब हमें क्वेश्चन में ये नहीं दे रखा कि दोनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी कितने हैं, तो हमारा मानना ये रहेगा कि दोनों विषय में अनुत्तीर्ण कोई भी विद्यार्थी नहीं है। मतलब कोई भी विद्यार्थी कम से कम एक विषय में तो पास है ही। तो अब अगर मुझे उत्तर देना है कि केवल अंग्रेजी में कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए, तो मेरा उत्तर क्या होगा कि 40 प्रतिशत। अगर कुल विद्यार्थी 100 हैं तो 40 प्रतिशत अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं, सॉरी उत्तीर्ण हुए हैं। तो जब एक बराबर 250 है तो 40 बराबर कितना हो जाएगा? 40 गुणा 250, संख्या आ जाएगी कितना? 10,000। तो 10,000 विद्यार्थी ऐसे हैं जो केवल अंग्रेजी में क्या हुए? उत्तीर्ण हुए। अगर वो अंग्रेजी पूछता, केवल अंग्रेजी और अंग्रेजी जैसा मैंने अंतर बताया, अगर वो अंग्रेजी पूछता तो इसी को, इसी 250 को मैं छप्पन से गुणा कर रहा होता, तब संख्या हो जाती 14,000। या मैं ऐसा कह सकता हूँ कि केवल अंग्रेजी में पास 10,000 हैं और 4,000 ऐसे हैं जो आ, हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी में भी पास हैं, तो 10,000 और 4,000 कितने हो जाते? तब 14,000 हो जाते। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में छप्पन प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में तथा तिरपन प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए। यदि नौ प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए और 9000 विद्यार्थी दोनों विषय में उत्तीर्ण हुए, तब कुल विद्यार्थी कितने थे? जो एक वेन आरेख से अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है वो ये क्वेश्चन है। अब देखिए इस क्वेश्चन का हल हम कैसे करेंगे। सबसे पहले कुल विद्यार्थी हम कितना मान लें? 100 मान लेते हैं कि हमारे हिसाब से कुल विद्यार्थी ये कितने हैं? 100 है। अब इसने छप्पन परसेंट अंग्रेजी में उत्तीर्ण बोला तो हम भी ये संख्या लिख लेते हैं।
अंग्रेजी में है सौ का छप्पन परसेंट यानी छप्पन। देख, कहीं कोई शेष और ऐसा शब्द यूज नहीं किया, इसलिए हम हर बार संख्या को कितने पर चेक करेंगे, PERCENTAGE जब निकालना होगा तो सौ पर। अच्छा, अब अगर अपन बात करें, अच्छा पहला था छप्पन परसेंट हिंदी में, इसकी जगह हिंदी आएगा, और अंग्रेजी में कितने हैं, तिरपन परसेंट। तो अंग्रेजी की बात करें तो यहां तिरपन परसेंट है। अच्छा, इस हिसाब से अगर अपन देखें तो हमारे पास कुल पास कितने हुए, चाहे भले वो एक सब्जेक्ट में हो चाहे भले दोनों में पास हो जाएं, तो कुल पास कितने हुए, एक सौ नौ हो गए। लेकिन इसने एक शब्द और दिया है कि नौ परसेंट विद्यार्थी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए। यहां भी कोई शेष शब्द यूज नहीं किया, तो ये नौ परसेंट भी हम कितने पर चेक करेंगे, सौ पर चेक करेंगे, यानी नौ परसेंट ऐसे हैं। अब आप अगर इसकी अपन बात करें तो आप इसको इस तरह से अब इस बार इमेजिन करें कि मान लीजिए क्लास में सौ विद्यार्थी थे, मैंने पूछ लिया कि हिंदी में कितने पास हैं, तो छप्पन विद्यार्थियों ने हाथ ऊपर किया। फिर मैंने पूछा कि अंग्रेजी में कितने पास हैं, तो फिर से तिरपन विद्यार्थियों ने हाथ ऊपर किया। मैंने ये नोट किया कि कुछ आइंस्टीन ऐसे हैं जिन्होंने ना तो हिंदी पर हाथ ऊपर किया, ना उन्होंने अंग्रेजी पर हाथ ऊपर किया। तो उन आइंस्टीन को मैंने खड़ा किया और क्लास से क्या कर दिया, बाहर कर दिया। तो और ऐसे आइंस्टीन कितने थे, नौ परसेंट थे। भाई नौ परसेंट विद्यार्थी ऐसे थे जिन्होंने ना तो हिंदी पे हाथ ऊपर किया ना अंग्रेजी पे हाथ ऊपर किया, तो मैंने उनको क्लास से बाहर कर दिया। तो इसका मतलब अब क्लास में कितने विद्यार्थी होने चाहिए, भाई क्लास में जिन्होंने हाथ ऊपर किए थे वो विद्यार्थी कितने हो जाएंगे, सौ में से नौ माइनस करें तो कितना, इक्यानवे। इक्यानवे या इक्यानवे विद्यार्थी ऐसे हैं जो क्या होंगे, जो कम से कम एक विषय में पास हैं, या कम से कम एक का मतलब है वो केवल हिंदी में भी पास हो सकते हैं, केवल अंग्रेजी में भी पास हो सकते हैं, और वो दोनों में पास हो सकते हैं। लेकिन हाथ कितने ऊपर हुए थे, एक सौ नौ। तो हम क्या कहेंगे कि दोनों में उत्तीर्ण जो विद्यार्थी हैं, मुझे दोनों में उत्तीर्ण अगर विद्यार्थी निकालने हैं तो हमारे पास तो कुल हाथ थे एक सौ नौ और इक्यानवे क्या हैं, विद्यार्थी हैं। जब आप इनका अंतर चेक करोगे तो कितना, अठारह। अब क्लास में इक्यानवे विद्यार्थी हैं, लेकिन हाथ ऊपर हुए थे कितने, एक सौ नौ ऊपर हुए थे। तो इसका मतलब ये जो एक्स्ट्रा आपको अठारह मिले हैं वो अठारह एक्स्ट्रा हाथ वो हैं कि यहां एक विद्यार्थी ने दो बार हाथ ऊपर किया होगा, इसका मतलब वो दोनों विषय में पास है। तो ऐसे अठारह विद्यार्थी हमें मिल गए जो दोनों विषय में पास हैं। तो यहां से हम कहेंगे कि जिसे हम अठारह कह रहे हैं उसे क्वेश्चन कितना कह रहा है? नौ हज़ार। तो जब 18 नौ हज़ार के बराबर है तो एक बराबर कितना हो जाएगा? भाग देते हैं पाँच बार, और 18 से 90 को भाग दें तो पाँच बार भाग जाएगा, और साथ में क्या आ गए? दो ज़ीरो। एक बराबर 500 आ गया। फिर से इसके क्या क्या क्वेश्चन हो सकते हैं इसमें? वो पूछ सकता है कि हिंदी में कितने पास हैं तो 500 को छप्पन से गुणा कर दो। वो पूछ ले केवल हिंदी में कितने पास हैं तो पहले छप्पन में से ये दोनों में पास 18 को मैं हटा दूँ, और जब आप छप्पन में से 18 को हटा देंगे तो बचेगा कितना? 38 बचेगा। तो मैं इस 500 को 38 से गुणा कर दूँ, केवल हिंदी मिल जाएगा। आपसे पूछे अंग्रेज़ी में कितने पास हैं तो आप क्या करोगे? 500 गुणा तिरपन कर दोगे। और आपसे पूछे केवल अंग्रेज़ी में कितने पास हैं तो इस तिरपन में से पहले आप ये 18 कम करोगे, और जब 18 कम करेंगे तो ये कितना बचेगा? 35 बचेगा। 500 को 35 से गुणा कर देंगे। आपसे पूछता है कि दोनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी कितने थे, तो एक बराबर 500 आ गया, दोनों में अनुत्तीर्ण 9 थे तो इसे मैं 9 से गुणा कर दूँगा, मुझे अनुत्तीर्ण मिल जाएँगे। फ़िलहाल उसने पूछा है कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो हम 100 बराबर क्या कहेंगे? 500 पर दो ज़ीरो और, तो यहाँ संख्या बनेगी कितना? पचास हजार। तो एक ये तरीका याद रखना कि तरीका अपने पास ये था कि यहाँ से सबसे पहले तो मैंने फेल को बाहर किया, लेकिन ये सभी संख्याएँ हमें कुल विद्यार्थी पर चेक करनी है, पास विद्यार्थी पर नहीं करनी, जो उत्तीर्ण विद्यार्थी है उस पर चेक नहीं करनी, हमें कितने पर चेक करनी है सारी संख्याएँ? 100 पर। अब जो अंतर बचेगा उसके हिसाब से हम क्वेश्चन को हल कर देंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में अट्ठावन प्रतिशत विद्यार्थी हिंदी में तथा सत्तावन प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए, बारह प्रतिशत विद्यार्थी दोनों विषय में उत्तीर्ण हुए तथा 1080 विद्यार्थी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए, तब कुल विद्यार्थी कितने थे? अच्छा, अब इस क्वेश्चन में आप ध्यान रखेंगे कि लास्ट क्वेश्चन का जस्ट उल्टा है ये, कि वहाँ पर पास, पास और फेल दे रखा था, यहाँ पर फेल, फेल और पास दे रखा है। अब इस क्वेश्चन का हल कैसे करेंगे? चलिए, कुल विद्यार्थी कितना मान लें? कुल विद्यार्थी होगा 100। अच्छा, अब बात करते हैं कि हिंदी में कितने पास हुए, हाँ, हिंदी में कितने फेल हुए। तो हिंदी की बात करें तो इसमें 100 का अट्ठावन परसेंट। अच्छा, अंग्रेजी, क्या अंग्रेजी का PERCENTAGE आने से पहले कोई शेष शब्द ऐसा कुछ आया? नहीं, नहीं आया तो ये भी 100 का अट्ठावन, ये 100 का सत्तावन परसेंट यानी सत्तावन हो जाएगा। तो इस तरह से ये दोनों हैं कुल अनुत्तीर्ण विद्यार्थी।
फेल या अनुत्तीर्ण विद्यार्थी कितने हैं? 115 है। अट्ठावन, सत्तावन, ये 115 हो जाएँगे। लेकिन फिर से ध्यान रखना, ये विद्यार्थी नहीं है, ये हाथ हैं 115 जो ऊपर हुए जब अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों के बारे में पूछा गया। अच्छा, वापस हमने क्या नोट किया? कुछ विद्यार्थी ऐसे थे जिन्होंने ना तो हिंदी पे हाथ ऊपर किया, ना अंग्रेजी पे हाथ ऊपर किया, मतलब जो ना तो हिंदी में अनुत्तीर्ण थे ना अंग्रेजी में थे, इसका मतलब वो दोनों में ही क्या थे, पास थे। और ऐसे विद्यार्थियों की बात करें तो ऐसे कितने हैं, 12 परसेंट। तो पहले काम करते हैं, 12 परसेंट को क्लास से बाहर करेंगे, ठीक है। तो हम कहेंगे कि क्लास में विद्यार्थी कितने होने चाहिए जिनके अट्ठासी विद्यार्थी 88 ऐसे हैं जिनके मार्कशीट में दाग लगा हुआ है कि मतलब वो या तो हिंदी में फेल हैं या अंग्रेजी में फेल हैं, लेकिन अनुत्तीर्ण जो हाथ ऊपर हुए थे वो 115 थे। भाई 88 तो विद्यार्थी हैं जो फेल होने चाहिए, लेकिन हाथ ऊपर हुए कितने, 115। भाई कुछ यहाँ पे न्यूटन भी थे, और वो कौन-कौन से न्यूटन थे अगर उनकी बात करें तो दोनों विषय में अनुत्तीर्ण, दोनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की बात करें तो 115 माइनस अट्ठासी ऐसे कितने विद्यार्थी हो जाएँगे, 27। ये 27 वो हैं जो ना तो हिंदी में पास हो पाए ना अंग्रेजी में पास हो पाए, दोनों में ही फेल हो गए ये। तो हम जिसे 27 कह रहे हैं उसी को क्वेश्चन क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि 1000 विद्यार्थी, 1080 विद्यार्थी ऐसे हैं जो दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए। तो 27 अगर 1080 है तो एक बराबर कितना हो जाएगा भाई, 27 का डबल चौवन और चौवन का डबल 108। तो इसका मतलब हम कहेंगे कि ये संख्या 40 बार विभाजित होगी। अब फिर से वही क्वेश्चंस पुराने आपसे पूछ ले कि हिंदी में कितने अनुत्तीर्ण हुए, तो आप क्या कहेंगे, अट्ठावन गुणा चालीस। आपसे पूछ ले अंग्रेजी में कितने अनुत्तीर्ण हुए, तो आप कहेंगे सत्तावन गुणा चालीस। लेकिन इसने पूछा है कुल विद्यार्थी कितने हैं, तो हमें 100 का मान निकालना है, तो एक बराबर चालीस, तो 100 बराबर कितना, 4000। तो कुल विद्यार्थी हो जाएँगे 4000। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में एक विद्यार्थी को 29% अंक मिले और वह 42 अंकों से अनुत्तीर्ण हुआ।
उसी परीक्षा में दूसरे विद्यार्थी को तैंतालीस प्रतिशत अंक मिले, जो उत्तीर्णांक से बयालीस अंक अधिक है। तब पूर्णांक कितने थे? अगर ऐसा कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो हमेशा ध्यान रखना, भाई आप सभी ने अपनी मार्कशीट देखी होगी, आपकी मार्कशीट या अंक तालिका में क्या होता है, पूर्णांक को ही क्या माना जाता है, आधार मान माना जाता है। अब उसके कंपैरिजन में आपको कितने अंक मिले, ये आपके उत्तीर्णांक होते हैं। अच्छा, अभी जैसे इस क्वेश्चन में उसने पूर्णांक पूछे हैं तो मैं मान लेता हूं कि माना पूर्णांक कितने हैं, सौ है। अब पहले विद्यार्थी को क्या मिला, उनतीस प्रतिशत अंक मिले। अगर मैं पहले विद्यार्थी की बात करूं तो उसे उनतीस प्रतिशत अंक मिले और सौ का उनतीस परसेंट कितना होता है, उनतीस। और इसके बाद भी यह फेल हो गया। कितने अंकों से यह फेल हुआ, बयालीस अंकों से। यानी जो उत्तीर्णांक होते हैं, उत्तीर्णांक से इसे कितने अंक कम मिले, बयालीस अंक कम मिले। अच्छा, अब बात करें दूसरे विद्यार्थी के बारे में। दूसरे विद्यार्थी को कितने मिले, तैंतालीस परसेंट मिले, और ये कितना ज्यादा था, बयालीस अंक ज्यादा थे किससे, उत्तीर्णांक से। इस पर आधारित कुछ क्वेश्चन हमें लाभ हानि में मिलेंगे, तो आप इस कॉन्सेप्ट को ध्यान रखना। देखिए, एक ह्यूमन नेचर होता है कि अगर आपके सामने कोई व्यक्ति है तो आप अपनी तुलना उससे करते हो, आप उसको ऊपर से नीचे तक देखते हो, भाई शक्ल किसकी बढ़िया है, कपड़े किसके अच्छे हैं, जूते किसने बढ़िया पहन रखे हैं। हमेशा एक ह्यूमन नेचर होता है कि आप सामने वाले को, मतलब अपनी तुलना सामने वाले से करोगे। अब यहां दो विद्यार्थी हैं तो हमें भी इनकी क्या करनी है, तुलना करनी है। और तुलना का मतलब है कि दोनों में अंतर क्या है। तो दोनों के प्रतिशत में अगर मैं अंतर की बात करूं तो कितना है, भाई एक को तैंतालीस परसेंट मिला और एक को उनतीस परसेंट मिला, तो दोनों के प्रतिशत में जो अंतर है वो अंतर है चौदह परसेंट। अब बात करते हैं दोनों के अंकों की कि दोनों के अंकों में वास्तव में कितना अंतर है। तो देखिए, एक विद्यार्थी को उत्तीर्णांक से बयालीस अंक कम मिले और दूसरे विद्यार्थी को इसी उत्तीर्णांक से बयालीस अंक क्या मिले, ज्यादा। मतलब अगर मुझे इस पहले विद्यार्थी को दूसरे विद्यार्थी के बराबर पहुंचाना है तो सबसे पहले तो इसे पास होना पड़ेगा, और पास होने के लिए कितने अंक चाहिए इसे, बयालीस। फिर उसके बाद क्या होगा कि उत्तीर्णांक से भी यहां तक पहुंचने के लिए इसे और बयालीस अंक चाहिए। तो कहीं भी अधिक कम, वृद्धि कमी, ये दोनों एक साथ आए और इन दोनों की तुलना किसी एक संख्या से, किसी एक नाम से हो रही हो, तो हमेशा ध्यान रखना अंतर निकालने का सबसे आसान तरीका है कि आप इनको जोड़ दो कि बयालीस और बयालीस कितने हो जाएंगे, चौरासी।
ये सिर्फ हम यहीं पे इसका यूज नहीं करेंगे, इसका यूज हम कैलकुलेशन में कहीं भी कर सकते हैं। मान लीजिए आपको एक संख्या मिले, जैसे एक संख्या है 108 और मुझे इसमें से घटाने हैं चौरानवे। जब संख्याएँ पास-पास होती हैं लेकिन एक तीन अंकों की संख्या, एक दो अंकों की संख्या मान लो ऐसे मिल जाए आपको, और आपको कभी भी घटाना हो तो घटाने का सबसे आसान तरीका क्या होगा कि ये संख्या मैं एक इनके बीच में एक नंबर मान लेता हूं 100। ये संख्या 100 से कितना ज्यादा है 8, और ये संख्या 100 से कितना कम है 6। ये 8 और ये 6 मिलकर कितने हो जाएंगे 14। इन दोनों के बीच में ये अंतर हुआ। अब जैसे मान लो कभी आपसे पूछ ले कि एक सौ तिरपन में से मुझे एक सौ उनतालीस घटाने हैं और आपको घटाने में समस्या हो सीधे सीधे, तो आप क्या कहेंगे, मैं एक इनके बीच में संख्या मान लेता हूं 150। ये 150 से कितना ज्यादा है 3, ये 150 से कितना कम है 11, और 3 और 11 कितने हो जाएंगे 14। बहुत आसानी से आप संख्याओं को घटा सकते हो। अच्छा, अब आते हैं वापस क्वेश्चन पर कि 14% का अंतर था किसके हिसाब से, प्रतिशतता के हिसाब से, और वास्तव में अंकों का जो अंतर था वो कितना था 84। अच्छा, जब ये 100 का 29% ये 100 का 43% है, तो अंतर भी कितने पर आएगा, 100 पर आएगा। मतलब दोनों में पूर्णांक का 14% क्या है, अंतर है। और उस 14% को हम कितना कह रहे हैं, 84 कह रहे हैं। 1% को हम कितना कहेंगे, 1% बराबर हो जाएगा किसके, 14 से भाग दे दें 84 को 6 के बराबर, यानी 1% 6 है। अब आपसे यहां से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहले विद्यार्थी के अंक कितने हैं, तो आप 6 को 29 से गुणा कर देंगे, पहले विद्यार्थी के अंक आ जाएंगे। दूसरे विद्यार्थी के अंक कितने हैं, इस 6 को 43 से गुणा कर दो, दूसरे विद्यार्थी के अंक आ जाएंगे। आपसे पूछा जा सकता है उत्तीर्णांक क्या है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे कि पहले विद्यार्थी के अंक आपने निकाल लिए 29 गुणा 6 से, और अगर मैं उसमें 42 जोड़ दूं तो मुझे उत्तीर्णांक मिल जाएगा। या दूसरे विद्यार्थी के अंक निकालकर उसमें से 42 घटा दूं तो भी मुझे उत्तीर्णांक मिल जाएगा। यह पूछा जा सकता है। अभी फिलहाल उसने पूछा है कि पूर्णांक कितने हैं, यानी 1% छह के बराबर, तो 100% किसके बराबर हो जाएगा, 600 के। तो पूर्णांक हो जाएंगे 600। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, ताजा अंगूरों में 76% पानी है जबकि सूखने के बाद 54% होता है। 230 किलोग्राम ताजा अंगूरों से कितने किलोग्राम सूखे अंगूर प्राप्त किए जा सकते हैं? इस तरह के क्वेश्चन हम आगे चल के मिश्रानुपात में फिर से पढ़ेंगे। अभी फिलहाल जो हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, इस क्वेश्चन को प्रतिशतता के हिसाब से हम कैसे हल करेंगे, चलिए वो देखते हैं। अच्छा, अगर मैं किसी भी फल की बात करूं, वो अंगूर, तरबूज, कोई भी फल आपको दे सकता है, मौसम के हिसाब से फल बदलते रहेंगे यहाँ पे। उसमें बस आप एक बात ध्यान रखना कि इसमें एक तो होगा पानी और एक होगा ठोस पदार्थ।
ये दो चीजें हैं जिनको मिलाकर ये क्या बना रहा है, पूरा एक फल बनेगा। अब जो पानी है इसमें हर बार चेंज होगा, क्योंकि वाष्पीकरण होगा और उसके बाद पानी इसकी मात्रा घटेगी। लेकिन जो ठोस पदार्थ है उसका जो वजन होगा उस वजन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। प्रतिशतता तो घटते बढ़ते रहेंगे इनके, लेकिन जो वजन है ठोस पदार्थ का उस पर कभी कोई अंतर नहीं आएगा। तो अभी इस क्वेश्चन में कहा है इसने कि छिहत्तर परसेंट पानी है ताजा अंगूरों में। इसका मतलब बाकी जो ठोस है वो कितना होगा, क्योंकि किसी भी फल का वजन 100 परसेंट होगा, जिसमें पानी का वजन अगर छिहत्तर परसेंट है तो 24 परसेंट जो हिस्सा है वो क्या है, वो ठोस पदार्थ है। अब हम यहाँ पे ऐसा कहें कि ठोस पदार्थ ताजा अंगूरों में ये 24 प्रतिशत हिस्सा घेरता है और ताजा अंगूरों की जो, ताजा अंगूरों का जो वजन है वो कितना है, 230 किलोग्राम है। इस 230 किलोग्राम में से इस ठोस पदार्थ की अपन बात करें तो वो ठोस कितना हो जाएगा, 203, 230 किलोग्राम का कितना परसेंट, 24 परसेंट। आप तो ये ध्यान रखना कि अगर कुल वजन 230 है तो उसका 24 परसेंट क्या है, ठोस पदार्थ। चलिए 24 परसेंट चेक करते हैं क्या बनेगा, 230 24 बटा सौ। तो यहां से हम कह सकते हैं 23 को 24 से गुणा करना है तो 23 का वर्ग पांच सौ उनतीस और इसमें मैं 23 और जोड़ दूं, पांच सौ उनचास, पांच सौ बावन, और इस पर एक अंक के बाद पॉइंट आएगा तो इसका मतलब 55.2 किलोग्राम, यानी ताजा अंगूरों में जो इस ठोस पदार्थ का वजन है वो 55.2 किलोग्राम है। अब पानी का वाष्पीकरण होने से पानी की मात्रा घटेगी तो इस ठोस पदार्थ का जो प्रतिशत है वो बढ़ जाएगा। भाई पानी की मात्रा घटी, पानी का PERCENTAGE घटेगा, लेकिन ठोस का वजन तो यही रहेगा, PERCENTAGE उसका क्या हो जाएगा, पहले के मुकाबले अब बढ़ जाएगा वाष्पीकरण के बाद। तो अब ये ऐसा कहना चाह रहा है कि अब इसी फल में जो पानी है वो कितना रह जाता है, वो रह जाता है चौवन प्रतिशत। यानी ये जो ठोस पदार्थ है इसने कितनी जगह घेर ली, इसने अब छियालीस प्रतिशत जगह घेर ली। मतलब जो पहले 24 परसेंट में था वो अब छियालीस परसेंट में है। अच्छा, प्रतिशत में ये कितना भी हो जाए, ये ठोस पदार्थ वजन में कितना रहेगा, 55.2 किलोग्राम। मतलब इस बार जिसे हम 46 परसेंट कह रहे हैं वो वास्तव में 55.2 किलोग्राम के क्या है, बराबर है।
तो आपसे पूछा गया है कि कितने किलोग्राम सूखे अंगूर प्राप्त किए जा सकते हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं इसमें कि अगर टोटल फल का वजन 100 परसेंट है तो उसमें से 40 परसेंट ठोस है, जो कितने किलोग्राम के बराबर है, 55.2 किलोग्राम के बराबर है। चलिए भाग देते हैं और यहाँ पर उत्तर निकालते हैं। तो यहाँ हम कहेंगे कि 46 से 55 को भाग दिया जाए तो एक बार भाग जाएगा। अब शेष देख लें कितना बचेगा, यहाँ से शेष बचेगा 9। अच्छा, आगे पॉइंट है तो हम भी पॉइंट लगा दें और कितना आ जाएगा, ये 2 आ जाएगा। अब 46 से बानवे को भाग दें तो दो बार भाग जाएगा, 46 का डबल बानवे होता है, यानी एक परसेंट कितना हो जाएगा, 1.2 किलोग्राम। अच्छा, हमें कितना चाहिए था वजन? वजन है टोटल 100 परसेंट, तो 100 का मान कितना हो जाएगा, 1.2 को 100 से गुणा करें तो 120 किलोग्राम। फिर से समझ लें, ये कह रहा था कि यहाँ छिहत्तर परसेंट पानी है तो हमने कहा 24 परसेंट ठोस पदार्थ है। 230 किलोग्राम ताजा अंगूरों का वजन था जिसका 24 परसेंट ठोस है जो 55.2 किलोग्राम है। अब इसका प्रतिशत चाहे कुछ भी हो, इसकी मात्रा हमेशा क्या रहेगी, 55.2 किलोग्राम। अब ये कह रहा है कि सूखने के बाद पानी रह जाता है चौवन परसेंट, तो हम कहेंगे कि ठोस का वजन कितना हो जाएगा, ठोस का वजन हो जाएगा 46 परसेंट, और जैसे हम 46 परसेंट कह रहे हैं वो 55.2 किलोग्राम के बराबर है, तो एक परसेंट एक पॉइंट दो किलोग्राम और 100 परसेंट कितना हो जाएगा, 120 किलोग्राम। यानी हम यहाँ पर कहेंगे कि सूखने के बाद जो वजन बचेगा वो 230 किलोग्राम की जगह अब 120 किलोग्राम रह जाएगा। ऐसे ही एक और क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, नमक तथा पानी के 120 लीटर विलयन में 10 प्रतिशत नमक है, इसमें कितने लीटर पानी और मिलाया जाए जिससे नमक का प्रतिशत 5 प्रतिशत रह जाए। लास्ट क्वेश्चन में वो पानी का वाष्पीकरण कर रहा था, यानी पानी को उड़ा रहा था। इस बार वो क्या कर रहा है कि पानी इसमें मिला रहा है। अच्छा, अब देखो इस क्वेश्चन का हल हम कैसे करेंगे। यहाँ पर हम उस पदार्थ को लेकर चलेंगे जिसमें कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, और वो चेंज किसमें नहीं हो रहा है, नमक में, क्योंकि पानी को तो मिलाएँगे तो पानी की मात्रा बढ़ जाएगी, लेकिन नमक की मात्रा जो पहले थी वही रहेगी। हाँ, पानी मिलाने से नमक का PERCENTAGE जरूर कम हो जाएगा, लेकिन उसकी मात्रा पे कभी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो पहले अपन नमक और पानी की बात करें तो नमक अगर 10 प्रतिशत था तो 90 प्रतिशत क्या था, पानी था। अच्छा, अगर इसमें हम ये टोटल विलयन था इसमें नमक की अगर मैं यहाँ पर मात्रा निकालूं तो नमक की मात्रा कितनी हो जाएगी? 120 लीटर था, इसका 10 परसेंट नमक था, यानी 12 लीटर नमक था। 12 लीटर पहले नमक हुआ करता था, आज भी नमक 12 लीटर ही रहेगा, बस उसका प्रतिशत इसमें क्या हो गया, कम हो गया है पानी बढ़ाने की वजह से। तो इस बार अगर मैं विलयन की बात करूँ तो इस बार विलयन में नमक पांच परसेंट रह गया, तो पानी कितना परसेंट हो गया, पिचानवे परसेंट हो गया। लेकिन हम ऐसा कह रहे हैं कि जिसे हम पांच परसेंट कह रहे थे वो वास्तव में बारह लीटर था, जिसे हमने पांच परसेंट बोला वो वास्तव में बारह लीटर था। तो यहाँ से अगर मैं सौ परसेंट पे जाऊँ, भाई या तो एक बराबर आप निकाल दो बारह बटा पांच हो जाएगा, या इसी को मैं कह दूँ कि पांच का डबल दस होता है तो बारह का डबल क्या हो जाएगा, चौबीस। तो दस परसेंट चौबीस के बराबर है और सौ परसेंट कितने के बराबर हो जाएगा, एक जीरो बढ़ाया तो सेम एक जीरो मैंने यहाँ पे बढ़ा दिया। तो अब विलयन का जो वजन हो जाएगा वो 140, मतलब ये लीटर में इसकी मात्रा हो जाएगी, जबकि पहले कितनी हुआ करती थी 120 लीटर। तो अब आपने इसमें बाकी जो मिलाया है वो सब क्या था, पानी था। तो 240 इसमें से अगर मैं पुरानी मात्रा 120 को घटा दूँ तो पानी कितने लीटर और आपने मिला दिया इसमें 120 लीटर। अगर इसमें आप 120 लीटर पानी और मिलाते हैं तो वजन यहाँ पर आ, मात्रा जो हो जाएगी नमक की वो 10 से घट के 5 हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, एक संख्या अन्य दो संख्याओं से क्रमशः पांच प्रतिशत तथा आठ प्रतिशत अधिक है, तब तीसरी संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत है। देखो पहली संख्या की तुलना की है अन्य दो संख्याओं से, यहाँ पर जब भी अधिक या कम इसकी बात करेगा तो हमेशा वो यहाँ पर से शब्द का प्रयोग करता है। ये कह रहा है कि एक संख्या अन्य दो संख्याओं से क्रमशः पांच प्रतिशत तथा आठ प्रतिशत अधिक है। अब इस क्वेश्चन को आप किस तरीके से हल करेंगे, देखो इसको हल करने का सबसे आसान तरीका, पहली संख्या दूसरी संख्या से कितनी अधिक है, पहली संख्या दूसरी संख्या से पांच प्रतिशत अधिक है। तो याद करो हमने पहला जो क्वेश्चन पढ़ा था प्रतिशतता में वो क्या था कि से किसके साथ है, दूसरी संख्या के। तो अगर दूसरी संख्या को मैं 100 मान लूँ तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी, 100 का पांच परसेंट पांच होता है, जब इसमें जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 105।
और अब इसी का वो कंपैरिजन तीसरी संख्या से भी कर रहा है। कैसे? कि पहली संख्या तीसरी संख्या से कितनी अधिक है, पहली संख्या तीसरी संख्या से, अब से किसके साथ आया? तीसरी संख्या के साथ, तो इसको हम 100 मान लेंगे और इसके कंपैरिजन में पहली संख्या कितनी है? 8% ज्यादा है, तो ये हो जाएगा कितना? 108। अब इसमें इन तीनों को हम एक ही अनुपात में ले आए, क्योंकि कहीं तो पहली संख्या 105 है और कहीं पहली संख्या 108 है, तो हमें पहली संख्या को दोनों जगह क्या रखना है? बराबर। अगर पहली संख्या बराबर हो जाएगी तो हमें अपने आप दूसरी और तीसरी संख्या का यहाँ पे पता चल जाएगा। चलिए तो एक अनुपात बनाते हैं कि यहाँ अनुपात हो जाएगा 21 और 20 का, जब 5 से भाग दोगे, और यहाँ अनुपात हो जाएगा जब आप इनको भाग दोगे तो 4 से ये 27 हो जाएगा और ये 4 से कितना हो जाएगा? 25 हो जाएगा। यहाँ पर दूसरी संख्या कहीं तो 21 है और कहीं 27 है, मुझे दूसरी आ, पहली संख्या कहीं तो 21 है और कहीं 27 है, मुझे इसे क्या करना है? दोनों जगह एक समान रखना है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? इस 27 को मैं ऊपर गुणा कर दूं और इस 21 को मैं नीचे गुणा कर दूं, तो यहां से पहली संख्या बराबर हो जाएगी, दूसरी और तीसरी संख्या ये मुझे अपने आप यहां से मिल जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याएं तीसरी संख्या से क्रमशः 5% तथा 8% अधिक हैं, तब दूसरी संख्या पहली संख्या का कितना प्रतिशत है? अच्छा, यहां दो संख्याओं की तुलना तीसरी संख्या से हो रही है, तो यहां हम क्या करेंगे कि उस तीसरी संख्या को मैं क्या मान लूं? 100 मान लूं। देखो, जब भी अधिक या कम की बात करता हम शुरुआत में डिस्कस कर चुके हैं, जहां भी अधिक या कम आएगा तो उससे पहले एक शब्द आएगा से, और ये जिस संख्या के साथ होगा वो संख्या हमेशा हमारे लिए क्या होगा? आधार मान होगा। और ये से शब्द किसके साथ आया है? ये तीसरी संख्या के साथ आया है, तो इसको हमने क्या मान लिया? 100। अच्छा, अब इसकी तुलना में पहली संख्या कितनी ज्यादा है? 5%, 100 का 5% 5 होता है, बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा? 105। इसकी तुलना में दूसरी संख्या कितनी होगी? 8% ज्यादा, 100 का 8% 8 होता है, इसे 8 बढ़ा देंगे तो कितना हो जाएगा? 108। अब आप चाहें तो इन संख्याओं को सरल कर सकते हैं या फिर जैसा है इनको वैसा आप काम में ले सकते हैं, आपकी सुविधा के ऊपर है कि मेरे हिसाब से ये तीन संख्याएं अपने पास आ गई।
अब इसने पूछा है कि दूसरी संख्या पहली संख्या का कितना प्रतिशत है। अब ये वो क्वेश्चन है जिसमें से और का दोनों साथ साथ आ गए। अब उसी के हिसाब से हम इस क्वेश्चन को हल करेंगे। पहले इसने से की बात की थी तो अधिक या कम यानी अंतर की बात कर रहा था। दोबारा में शब्द आया का, और का के बारे में मैंने आपको बताया था कि संख्या जैसी है वैसी ही लिखी जाएगी और जिस संख्या के साथ का होगा वो हमेशा नीचे लिखी जाती है। तो इस बार का किसके साथ है? पहली संख्या, पहली संख्या का। तो पहली संख्या को लिखा जाएगा नीचे और दूसरी संख्या को लिखा जाएगा इसके ऊपर, और यहाँ से अब हम प्रतिशतता इसको हल करेंगे। तो मैं पांच से इसे इक्कीस कहूंगा और ये पांच से हो जाएगा बीस। और कोई ऐसी संख्या आपकी नजर में जिससे इसे भाग दिया जा सके नहीं है। तो आप क्या करेंगे, गुणा कर लेते हैं। 108 का डबल 216 होता है और इस पर एक जीरो और नीचे आ जाएगा कितना, 21। चलिए भाग देते हैं। जब आप इसको भाग देंगे तो हमारे पास संख्या क्या बनेगी, देखिए 21 से एक बार भाग जाएगा 21, आगे कोई भी संख्या नहीं थी, मैंने 6 ले लिया, ठीक है। 6 लेने से काम नहीं बनेगा तो मैं पहले जीरो लगाऊंगा और आगे क्या ले लूंगा, ये 60 हो जाएगा। 21 गुणा 2 कितने होते हैं, 42, ये 60 है और 21 गुणा 2 42 आया तो कितना बचेगा शेष, 18। ऊपर 18 लिखेंगे और नीचे कितना लिखेंगे 21, जिसको सरल करके हम क्या लिख सकते हैं, छह बटा सात। तो हम कहेंगे कि दूसरी संख्या पहली संख्या का 102 सही छह बटा सात प्रतिशत होगी। आपसे यह भी पूछ सकता था कि दूसरी संख्या पहली संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है, तो वहां पर से शब्द आता, पहली संख्या के साथ है से शब्द, तो पहली संख्या नीचे लिखते, ऊपर दोनों का अंतर लिख देते जो 3 होता, तो हमें कुल मिला के अंतर कितना मिलता प्रतिशत में, दो सही छह बटा सात प्रतिशत। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, राम का वेतन श्याम से 20 प्रतिशत अधिक है जबकि श्याम का वेतन मोहन से 25 प्रतिशत अधिक है। राम का वेतन मोहन से कितने प्रतिशत अधिक होगा? इस क्वेश्चन में अब उसने जो डिपेंडेंसी या जो निर्भरता है वो अलग-अलग दे दी। हम भी इस क्वेश्चन को दो हिस्सों में तोड़ लेते हैं। राम का वेतन श्याम से 20 प्रतिशत अधिक है और श्याम का वेतन मोहन से 25 प्रतिशत अधिक है। तो आप क्या करेंगे, देखो ये अगर मैं राम को देखूं तो ये डिपेंड हो गया किस पर, श्याम पे। श्याम का जो भी हमारे पास वेतन आएगा उसको 20 परसेंट बढ़ा देंगे, राम आ जाएगा। और श्याम भी डिपेंड हो गया किस पर, मोहन पे, कि मोहन का वेतन जितना आएगा उसको 25 परसेंट बढ़ाएं तब हमें श्याम का वेतन मिलेगा। तो कुल मिला के राम और श्याम दोनों मोहन पर डिपेंड हैं। तो मैं मोहन को ही क्या मान लेता हूं इसमें कि मोहन का वेतन है कितना, 100।
सौ रुपए मोहन का वेतन, और मोहन किस पर डिपेंड है? सॉरी, श्याम किस पर डिपेंड है? मोहन पे, कि जो भी मोहन का वेतन है अगर मैं उसे 25 परसेंट, सौ का 25 परसेंट कितना होगा? 25 होगा। तो अगर मैं इसको 25 बढ़ा दूँ तो ये श्याम का वेतन कितना हो जाएगा? 125। चलिए अब श्याम की वैल्यू आ गई, अब हम इससे राम की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो यहाँ हम ऐसा कह सकते हैं कि राम का वेतन क्या होगा, श्याम के मुकाबले इसका वेतन 20 परसेंट अधिक है, तो 125 का 20 परसेंट क्या बता सकते हैं कितना होगा? देखिए 10 परसेंट क्या होगा, एक अंक के बाद पॉइंट लगा दो यानी साढ़े बारह, तो 20 परसेंट कितना हो जाएगा? साढ़े बारह का डबल 25। या ऐसा मत करना 125 में 20 जोड़ दिया, नहीं, पहले 100 का 25 परसेंट निकाला तब ये संख्या आई, अब इस संख्या का 20 परसेंट निकालेंगे तो 25 आया और 125 प्लस 25 ये कितना हो गया? 150। आप चाहे सरल कर सकते हैं या आप चाहे यहीं पर क्वेश्चन हल कर सकते हैं। अब तीसरा स्टेटमेंट देखें, स्टेटमेंट बहुत सावधानी से आप पढ़ लो, क्वेश्चन बहुत आसानी से हल होगा। अब कह रहा है कि राम का वेतन मोहन से कितने प्रतिशत अधिक है। अधिक शब्द आया है तो से जरूर आएगा, और से इससे जस्ट पहले क्या दे रखा है? मोहन। तो इसका मतलब मोहन अगर इसकी वैल्यू 100 है तो इसके मुकाबले राम कितना ज्यादा है, राम इस 100 से कितना ज्यादा है? 50। तो दोनों का अंतर तो 50 हो गया, और ये अंतर हम मोहन पर चेक कर रहे हैं तो मोहन कितना था? 100 था। और जब प्रतिशतता आप निकालने जाएँगे तो कितना प्रतिशत हो जाएगा? राम मोहन से 50 प्रतिशत अधिक हो जाएगा। इस क्वेश्चन में या तो आप अनुपात का यूज करें या दो संख्याओं का की निर्भरता किसी एक संख्या पे कर दें, क्वेश्चन बहुत आसानी से हल हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन में हमने क्या किया था कि एक संख्या पे डायरेक्ट उसने निर्भरता दे रखी थी, इस बार डायरेक्ट ना देकर इनडायरेक्ट एक चेन बना के आपको क्वेश्चन दिया है। तो ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखना, हमने मोहन को 100 माना, इसके कंपैरिजन में राम कितना हो गया 125, और इसके कंपैरिजन में श्याम 125 हुआ और राम कितना हो गया 150। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, राम का वेतन श्याम से 20 प्रतिशत अधिक है जबकि मोहन से 25 प्रतिशत कम है। मोहन का वेतन श्याम से कितने प्रतिशत अधिक है? अब एक चेंज करके दे दिया इसने कि राम की तुलना पहले तो हो रही है श्याम से, और फिर राम की ही तुलना किससे हो रही है? मोहन से। श्याम और मोहन की तुलना राम से नहीं हो रही है, राम की तुलना श्याम से हो रही है, और राम की ही तुलना किससे हो रही है? मोहन से हो रही है। इस क्वेश्चन में आप ध्यान रखना कि सबसे पहले अगर आप श्याम इससे तुलना हो रही है तो इसको मैं 100 मान लूं, तो इसके मुकाबले राम कितना हो जाएगा? 20 परसेंट ज्यादा, यानी 120। ठीक है, दूसरी जगह इसी राम की तुलना किससे हो रही है? मोहन से। अगर मैं मोहन को देखो, मोहन से 25 प्रतिशत कम है, से मोहन के साथ आया कि अगर मैं इसको 100 मानता हूं तो राम इससे 25 परसेंट कम यानी 25 कम कितना हो जाएगा? 75। अब इस बार क्या हुआ कि मोहन और श्याम की वैल्यू एक जैसी नजर आ रही है, जबकि राम की वैल्यू अलग अलग है। जबकि राम क्या होना चाहिए था इस क्वेश्चन में, एक समान वैल्यू होनी चाहिए थी राम की। अब उसको समान बनाने के लिए अब हम क्या करेंगे, देखिए मैं यहां पर एक अनुपात निकाल रहा हूं, तो ये अनुपात बनेगा छह अनुपात पांच। भाई मैंने दोनों को बीस से भाग दे दिया। अच्छा, यहां अगर मैं 25 से भाग दूं तो ये अनुपात बनेगा कितना? तीन अनुपात चार। अब बस क्वेश्चन में हमें क्या करना है कि यहां पर जो राम की वैल्यू है उसे दोनों जगह हमें एक जैसा रखना है, और दोनों जगह एक जैसा रखने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, बस मुझे यहां पर दो से गुणा करना पड़ेगा। अगर मैं यहां दो से गुणा कर दूं तो ये छह हो जाएगा और ये आठ हो जाएगा, ये संख्याएं बनेंगी। मतलब राम की वैल्यू अगर छह है तो श्याम कितना है? भाई ऊपर देख लेते हैं इसमें, अगर राम छह है तो श्याम कितना है? पांच। और अगर राम छह है तो मोहन इसके कंपैरिजन में कितना है? आठ है। तो ये लीजिए तीनों का अनुपात अपने पास आ गया कि राम का मान अगर छह है तो श्याम का मान पांच है, और राम का मान अगर छह है तो मोहन का मान कितना है? आठ है। तो राम, श्याम और मोहन का अनुपात है छह पांच आठ। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, फिर से अधिक शब्द यूज किया तो सीधी सी बात है से तो आएगा ही, और से किसके साथ है? श्याम के साथ है। तो श्याम का वैल्यू है पांच, इसे नीचे लिख देंगे, और इसकी तुलना किससे कर रहा है? मोहन से। लेकिन जहां भी अधिक या कम या से शब्द आता है तो हमेशा अंतर की बात होती है, तो दोनों में तीन का अंतर है, और वो से किसके साथ था? श्याम के साथ, तो इसको हम नीचे लिख देंगे। प्रतिशतता निकालते हैं, कितना परसेंट हो जाएगा? साठ परसेंट हो जाएगा। ये अपने पास एक संख्या आई। ये हमने प्रतिशतता का जो बेसिक था, इसमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट बन सकते हैं वो हमने डिस्कस किए। अब हम प्रतिशतता के अनुप्रयोग पढ़ेंगे, मतलब प्रतिशतता को हम हमारी डेली लाइफ में कहां-कहां यूज कर सकते हैं। लाभ हानि में अगर हम कुछ खरीदने जाते हैं तो वहां हम डिस्काउंट की उससे दुकानदार से डिमांड करते हैं, तो बट्टा में इसका यूज होगा, और हम इसका आगे चल के यूज करेंगे ब्याज में भी। इसके अलावा क्षेत्रमिति आयतन में भी प्रतिशतता का हम प्रयोग करेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।